नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Krishi Mitra इस यूट्यूब चैनल में। और आज हम बात करेंगे सोयाबीन की टॉप 10 वैरायटीज़ के बारे में। तो सबसे अच्छी वैरायटीज़ जानने के लिए वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें दोस्तों। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप सभी से एक गुजारिश करना चाहूँगा कि जिन भाइयों ने अभी तक Krishi Mitra इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, वे कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लें ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको वक्त पर मिलती रहे। तो दोस्तों शुरू करते हैं। दस नंबर पे जो वैरायटी आती है दोस्तों, उसका नाम है मोनेटो, जिसको ई सी पच्चीस सत्तासी के नाम से जाना जाता है। यह वैरायटी कम अवधि की है। यह अस्सी से पिचासी दिन में पक के तैयार हो जाती है। यह मध्य भारत व दक्षिण भारत के लिए उपयुक्त वैरायटी है। एक एकड़ में यह वैरायटी 10 से 11 क्विंटल का उत्पादन दे देती है। इसके बाद नौ नंबर पे आती है दोस्तों जे एस बीस उनसत्तर। यह वैरायटी 90 से पंचानवे दिन की है। यह रोग प्रतिरोधी किस्म है। यह एक एकड़ में 10 से 12 क्विंटल प्रति एकड़ का उत्पादन दे देती है दोस्तों। इसके बाद नंबर आठ पे आती है पंजाब एक। यह पंचानवे से नब्बे दिन की वैरायटी है। यह वैरायटी मध्य एवं उत्तर भारत के लिए उपयुक्त है। यह वैरायटी 10 से 12 क्विंटल प्रति एकड़ का उत्पादन दे देती है। सात नंबर पे आती है दोस्तों परभनी सोना, जिसका नाम है एम ए यू एस सैंतालीस। यह अस्सी से पिचासी दिन में पककर तैयार हो जाती है। इसको कम पानी की आवश्यकता होती है। यह वैरायटी मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और राजस्थान में काफ़ी प्रचलित है और प्रति एकड़ 10 से 12 क्विंटल का उत्पादन यह दे देती है। छः नंबर पे आती है दोस्तों अहिल्या दो, जिसका नाम है एन आर सी बारह। यह वैरायटी सौ दिन की है। खास करके मध्य प्रदेश के लिए बनाई गई ये वैरायटी है। बारह से तेरह क्विंटल प्रति एकड़ का उत्पादन यह वैरायटी देती है। पाँच नंबर पे आती है दोस्तों एम ए यू एस छः सौ बारह, जिसका नाम है प्रतिष्ठा। यह पंचानवे से सौ दिन की वैरायटी है दोस्तों। यह रोग प्रतिरोधी किस्म है। एक एकड़ में तेरह क्विंटल प्रति एकड़ का उत्पादन यह दे देती है। इसके बाद चार नंबर पे आती है पी के चार सौ बहत्तर। यह सौ से एक सौ पाँच दिन की वैरायटी है। मध्य और उत्तर भारत के लिए उपयुक्त यह वैरायटी है। एक एकड़ में तेरह से चौदह क्विंटल का उत्पादन यह वैरायटी दे देती है। इसके बाद तीन नंबर पे जो वैरायटी आती है दोस्तों जे एस पंचानवे साठ, जो काफ़ी जानी मानी अच्छी वैरायटी है। यह वैरायटी कम अवधि में, यानी कि बयासी से अट्ठासी दिन में पककर तैयार हो जाती है। इसकी विशेषता यह है दोस्तों कि इसमें चार दाने की फली होती है, यानी कि एक फली में चार दाने होते हैं। कम बारिश वाले क्षेत्रों में भी यह वैरायटी बोई जा सकती है और एक एकड़ में तेरह से पंद्रह क्विंटल का उत्पादन यह वैरायटी दे देती है। इसके बाद हम बात करेंगे दोस्तों एम ए सी एस चौदह सौ सात।
यह वैरायटी 2021 में ही लॉन्च हुई थी। इस वैरायटी को आगरकर रिसर्च इंस्टीट्यूट पुणे और आईसीआर ने 2021 में ही लॉन्च किया है। इस वैरायटी के बीज मार्केट में 2022 यानी कि इस साल आने की उम्मीद है दोस्तों। यह वैरायटी 104 दिन में पककर तैयार होने वाली है, रोग प्रतिरोधी किस्म होने वाली है, 15 से 17 क्विंटल प्रति एकड़ का उत्पादन देती है, जो काफ़ी अच्छा है और उत्तर पूर्वी राज्यों के लिए वैरायटी ज़्यादा उपयुक्त है, जैसे कि असम, पश्चिम बंगाल, झारखंड, छत्तीसगढ़ इत्यादि। इसके बाद हम नंबर एक वैरायटी की बात करेंगे दोस्तों, जिसका नाम है के डी एस तीन सौ चौवालीस, जिसको फुले अग्रणी के नाम से भी जाना जाता है। तो यह वैरायटी 130 से 140 दिन में पककर तैयार होती है। इसको अच्छी सिंचाई यानी कि ज़्यादा पानी की आवश्यकता होती है, जहाँ पे ज़्यादा बारिश होती है, जहाँ नमी हमेशा ज़्यादा होती है, उस क्षेत्र में यह लगाई जा सकती है। लेकिन बारिश और नमी के साथ साथ आपके खेत में अच्छी जल निकासी की व्यवस्था भी होनी चाहिए, यानी कि पानी खेत में नहीं रुकना चाहिए। अगर आपके यहाँ बरसात ज़्यादा दिन चलती है तो यह वैरायटी आपके लिए काफ़ी अच्छी रहेगी। यह यह वैरायटी कहीं भी बोई जा सकती है। यह वैरायटी 20 से 22 क्विंटल प्रति एकड़ का उत्पादन देती है दोस्तों। मैंने कुछ दिन पहले ही महाराष्ट्र के एक किसान के बारे में पढ़ा था, जिन्होंने के डी एस तीन सौ चौवालीस का एक एकड़ में 28 क्विंटल का उत्पादन लिया था। जी हाँ दोस्तों, काफ़ी अच्छी ये वैरायटी होने वाली है। तो यह हो गई टॉप 10 वैरायटीज़ की बात दोस्तों। इसके बाद मैं आपको चार पांच एक्स्ट्रा वैरायटीज़ बता देता हूँ, जैसे कि जे एस इकहत्तर ज़ीरो पाँच हो गई, जो कि हल्की ज़मीन के लिए काफ़ी अच्छी है। उसके बाद के डी एस सात सौ छब्बीस जो मीडियम बारिश वाले एरिया में अच्छी है। उसके बाद के डी एस सात सौ तिरपन जहाँ पे कम बारिश होती है वहाँ के लिए बहुत अच्छी है। और इंदिरा सोयाबीन नाइन जो उत्तर पूर्वी राज्यों के लिए काफ़ी अच्छी है। उसके बाद अहिल्या वन जो आती है वो भी काफ़ी अच्छी वैरायटी है, ये गुजरात और राजस्थान में प्रचलित है, कम बारिश में होने वाली। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा दोस्तों, मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। तब तक के लिए जय हिंद, जय जवान, जय किसान।